पड़ेंगे class fourth English life course book जो Harper Collins की है उसका chapter number two everything is possible तो everything is possible इस word, इस sentence का मतलब क्या है? everything is possible ठीक है? तो everything is possible का मतलब है कि हर एक चीज दुनिया में मुम्किन है तो चलिए देखते हैं इस पूरी एक स्टोरी को जो हमें बताता है कि everything दुनिया में हर चीज पॉसिबल है तो अंजली न एक लड़की है जिसकी पोस्टिंग आ गई होती है और वो जुनागर नाम की एक जगा पे वो पोस्टेड हो जाती है इसके जो पापा होते है उनका नाम आशिश होता है जों कि कमिशनर होते हैं मतलब यह सब सब बहुत उसे अच्छी लगती है और उसे सफारी ट्रिप जब भी आप किसी भी जगह घुमने जाते हो ना जैसे किसी गिर्स वैंचुरी में चले जाओगे जहाँ आनिमल्स को रखा जाता है ताकि वह एक्स्टेंड ना हो ठीक है तो वहाँ पर जाने में आप एक सफारी पर जाओगे एक ट्रिप पर जाओग वह दिल्स फ्राइडे का था और स्कूल मंडे को खुलेगा वह भी वकेशन के बाद चुटियों के बाद स्कूल खुलेगा तो वह लिविंग रूम में जाती है फ्लॉप्ड हर सिल्फ एंड सेटल मतलब उच्छल के बैच जाती है और आम से सेटल हो जाती है हर फेवरेट हांन्ट तो रीड स्टोरी वुक्स और उसे स्टोरी वुक्स पढ़ना भी बहुत अशड है हां वह देखती है कि उसके घ़र में कोई घुसा है तो मदर उसके मम्मी वह से बताती है कि वह रगहुराम है जो की एक गार्डनर है जो हमारे गार्डन की गार्डनिंग करते हैं जो हमारे घर के बाहर रहा करते हैं जहां एक मैंगो का पेड़ लगाया हमारे गार्डन में उसी के पीछे रगहुराम जी का घर है ठीक है और उन् फ्रेश मैंगो लाए होते हैं तो अंजली को मैंगो बहुत पसंद होते हैं तो वो खुशी के मारे उचल पड़ती है और बोलती है हुर रहा है वो मैंगो उठा लेती है एक हाथ में और फिर भाग जाती है गार्डन की ओर गार्डन में एक जूला लगा रहता है देखिए जूला यहाँ पर नहीं दिखाया है बट वहाँ पर स्विंग रहती है तो उस स्विंग में बैटके जूलने जाती है और उस जूसी जो फुरूट है उसको खाते खाते उसके मज़े लेते जाती है वो गाना गाते गाते जाती यह तब ही उससे अचानक से एक timid face timid मतलब थोड़ा हुआ, nervous ऐसा face ना जो थोड़ा शर्माता हुआ हो उससे वैसा ही एक शर्माता हुआ चेहरा देखा किसी लड़की का तो शी वो बोलती है कि तुम कौन हो वो बोलती है कि मैं पिंकी हूँ मेरे पापा जो है, वो मैंगो और चर्ड जो तुमारा पेड है वहाँ पेड की धेखभाल करते हैं, पेड के आँसबस काम किया करते हैं तो अन्जली बोलती है उस लड़की को कि चलो तुम मेरे साथ खेलो और वो उसे अपने थोड़ा सा मैंगो भी दे देती है अपने में से तो बहुत दिन निकल गए वो दोनों लड़किया अच्छी अच्छी दोस बन गए दोनों best friends बन गए एक तरह से ठीक है तो एक दिन अंजली ने पूछा कि तो पूछा उस लड़की से कि क्या तुम स्कूल नहीं जाती हो और क्यों नहीं जाती तो पिंकी बहुत अंकमफर्टेबल मतलब उसे अच्छा नहीं लगा उसे पसंद नहीं आया और फिर उसने जवाब नहीं दिया उसकी पूछ वही बात का और वह वहां से भाग गई अंजली पजल हो गए मतलब उसे कुछ भी समझ ही नहीं आया तो अगले दिन देर टू वास उसन नो साइन अफ पिंकी अगले दिन पिंकी नहीं आई अंजली ने अपने friend को बहुत miss किया और ये decide किया कि वो उसके घर जाएगी तो as she was walking to Pinky's house अब जैसे जैसे वो Pinky के घर की तरफ भाग रही थी वो देख रही थी कि वहाँ पे एक board लग रहा था ये ऐसा board each one teach one उस board पे लिखा था ठीक है अंजली ने इसे पढ़ा इस board को and remember our teacher has thought us rhyming words पढ़ने के बाद ही उसने देखा कि rhyming words हमारे teacher ने सिखाया rhyming words मतलग जिनका same sound हो जैसे each teach, beach ऐसे ठीक है जैसे hello, yellow इसी टाइप से ठीक है but I wondered what this sentence meant पर अंजली को पता नहीं चला कि आखिर ये sentence पे है क्या इसका मतलब क्या हुआ जो सुमन जो अंजली की मम्मी थी सुमन उन्हें हसा और बोला कि एक जो एक इंसान किसी दूसरे इंसान को भी पढ़ने लिखने में मदद कर सकता और इसे सिखा सकता है कि कैसे पढ़ा जाता है तो अंजली बोलती है ये बहुत अच्छा आइडिया है तो उनकी मम्मी बोलती है हाँ ये सच में अच्छा आइडिया है तो सुमन और अंजली जो है आउट आउस जहां उसकी दोसरा करती है वहाँ जाती है Pinky met them shyly Pinky उसकी दोस्त का नाम होता है वो उन्हें शर्मातवे मिलती है ठीक है वो बोल दे लगती है कि मैं उस दिन भाग गई थी क्योंकि मुझे लगा था कि तुम मेरा मजा खोड़ा होगी क्योंकि मैं कभी स्कूल गई ही और मुझे पढ़ना लिखना आता ही नहीं और ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि मैं आप पढ़ लिख पाऊं तो अगर वो बोलती है कि कुछ भी इंपॉसिबल नहीं है Pinky लिए कि इन फैक एवरिटिंग इस पॉसिबल इफ यू माइन इट अगर तुम ठान लोग कुछ भी करने के लिए तो तुमारे लिए सब पॉसिबल है तो अजली के मम्मी जो बोलती है उसके अपने हाथ उसके कंदे पर रखती है और अराउंड उसका उनको एक दम अच्छे से मतलब का प्यार से पकड़ लेती है अजली एक्स्क्रेम्ड आई है अजली बोलती है अचानक से कि मेरे पास एक आईडिया है तो बोलती है क्यों न तुम मेरे हर लोग में सब घर में आओ जब भी मैं स्कूल से वापस आओ आई विल हेल्प यू लर्न अन हाव टो रीड अब वो बोलती है कि तुम पिंकी को बोलती है कि तुम हमेशा मेरे घर आया करो जब भी मैं स्कूल से वापस लोटूं ठीक है तो मैं तुम्हें पढ़ना और लिखना सिखाऊंगी तो अंजली ने जो बोला था वो सच में वो निभा रही थे अंजली ने पिंकी को अलग अलग किताबे दी पढ़ने के लिए वहाँ पे उन किताबों में बहुत सारी कहानिया थी जैसे फेरी टेल्स, माइथलोजिकल स्टोरीज, एसोप सेबल्स ठीक है तो हर दिन अंजली नई-ने किताबे लाया करती थी अपने स्कूल की लाइबरी थी ताकि पिंकी उसे पढ़ ले और वो पढ़ना जल्दी से सीख जाए और वो अपने पुरानी स्टोरी बुक्स भी पिंकी को दे दिया करती थी ताकि वो और अच्छे से पढ़े पिंकी वो अनस्टॉपबल अब उसने ठान ली थी कि वो पढ़ना लिखना सीख कर रहेगी वो बहुत मेहनत किया करती थी और पढ़ा करती थी खुछ से दिन रात एक दिन सुमन ने अंजली को बोला I think now the time has come that Pinky can be admitted in a school ठीक है तो अब सुमन जो अंजली की मम्मी थी उन्होंने बोला कि अब समय आ गया है कि Pinky अब किसी school में जाए Pinky was nervous, Pinky थोड़ी घबराई हुई थी पर अंजली उसका हाथ आराम से पकट के बोलती है उसे classroom में जाने को बोलती है पहला दिन school के दिन ठीक है There was a sight of him, tear in Pinky's and अंजली finally waved her goodbye वहाँ पर मतलब Pinky को खुशी के आसु जो अंजली थी उसे खुशी के आसा हो रही थी कि आखिर मेरी दोस्त Pinky स्कूल जा रही है और तभी वह से goodbye करती है और स्कूल में पहले दिन के दिन चले करती है that day अंजली जो थी न वो eagerly wait कर रही थी मतलब बहुत वेट कर थी कि कब यह निकलेगी स्कूल गेट से कब निकलेगी ठीक है और Pinky वहाँ से भाग के दोर से एकदम vanish होके निकलती है और वो Pinky को देख लेती है अंजली ठीक है और Pinky क्या चलाती है बोलती है I did it मैंने कर दिखाया ठीक है I can read, write, play, I enjoy the school मैंने इस्कूल को बहुत इंचला किया मैं पढ़ लिख बोल सकती हूँ मुझे बहुत खुशी है just guess who was the happiest person सबसे खुशी जो हुई थी वो अंजली को हुई थी आखिर उसकी दोस्त ने पढ़ना लिखना सब सीख लिया था उससे आखर लग रहा था कि उसने कोई बहुत बड़ा एक्जाम क्लियर कर लिया है the two girls sang in quotes मतलब दोनों girls खुशी खुशी गाते रहे everything is possible, हर चीज मुम्किन है तो आपको यह कहानी कैसी लगी अच्छी लगी न और समझ भी आया होगा अगर समझ आया तो प्लीज लाइक करिए मेरे चानल को सब्सक्राइब करिए share this to your friends, thank you